शरीर को स्वस्थ रखने के लिए हड्डियों का मजबूत होना जरूरी है। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है हड्डियां कमजोर होने लगती हैं और खासकर तीस की उम्र के बाद हड्डियों में कैल्शियम की कमी होने लगती है और इस चीज का सीधा असर हड्डियों और दांतों की क्षमता पर पड़ता है। दोस्तों, अगर बोन हेल्थ का ध्यान ना रखा जाए तो इससे बहुत प्रकार की खतरनाक बीमारियां जैसे कि ऑस्टियोपोरोसिस होने का खतरा काफी बढ़ जाता है और बच्चों की हड्डियों का सही विकास हो इस चीज का तो छोटी उम्र से ही ध्यान रखना बहुत जरूरी है। आज इस वीडियो में हम आपको बहुत ही जरूरी बोन हेल्थ से जुड़ी जानकारी देने वाले हैं। इस जानकारी को अगर आप अपनी जीवन शैली में शामिल करेंगे तो आपको हड्डियों से जुड़ी किसी भी समस्या का कभी सामना नहीं करना पड़ेगा। तो सबसे पहली चीज है दोस्तों कि रोजाना सुबह उठते सार ही आपको कम से कम पंद्रह से बीस मिनट धूप में जरूर बैठना है। धूप का सेवन करने से हमारे शरीर को पर्याप्त मात्रा में विटामिन डी मिलता है, जिसका कि इस्तेमाल हमारी बॉडी हड्डियों और दांतों को मजबूत बनाने के लिए करती है। अपने ब्लड फ्लो को और ज्यादा अच्छा बनाने के लिए और हड्डियों को मजबूत करने के लिए आप धूप में बैठकर अपने शरीर की मालिश भी कर सकते हैं नारियल के या फिर तिल के तेल से। दूसरा काम आपको यह करना है कि आपको हफ्ते में तीन से चार बार किसी भी प्रकार की एक्सरसाइज, चाहे वो जॉगिंग हो, रनिंग हो, योगा हो, बॉडी वेट एक्सरसाइज हो या फिर वेट लिफ्टिंग हो, इन्हें जरूर करना है। एक्सरसाइज करने से हमारी बोन्स की जो डेंसिटी होती है उसके अंदर बड़ी सारी क्लिनिकल स्टडीज के अंदर इजाफा देखा गया है। तीसरी टिप है कि अपने खाने में ड्राई फ्रूट जैसे कि काजू, बादाम, अखरोट और किशमिश को जरूर शामिल करें। इनके अंदर कैल्शियम और पोटेशियम प्रचुर मात्रा में होता है जो कि हमारी हड्डियों को मजबूत बनाने में सहायक है। चौथी टिप है कि अपने खाने में खट्टे फल जैसे कि संतरा, मौसम्बी, नींबू, इन्हें जरूर शामिल करें। खट्टे फलों में vitamin D, vitamin C, calcium काफी होता है और इससे भी हमारी हड्डियां मजबूत बनती हैं। टॉपिक से ही जुड़ा एक बहुत बढ़िया प्रोडक्ट है जो कि हमारी हड्डियों की और दांतों की हेल्थ को इम्प्रूव करने में मदद करता है और वह है Zenith Nutrition का bone support gummies. Zenith Nutrition market में अपने क्वालिटी प्रोडक्ट्स के लिए जानी जाती है। ये प्रोडक्ट दोस्तों खासकर उन लोगों के तो बहुत काम आता है जो कि वेजिटेरियन है। इस प्रोडक्ट की एक डोज के अंदर ही पर्याप्त मात्रा में कैल्शियम, फास्फोरस, विटामिन डी पाया जाता है। ये सारे न्यूट्रिएंट हमारे शरीर में हड्डियों को मजबूत बनाने में बहुत मदद करते हैं। मैं खुद काफी समय से इस सप्लीमेंट का इस्तेमाल करता आ रहा हूँ और मुझे अपने बॉडी के ऊपर इसका बहुत ही अच्छा असर देखने को मिला है। इस सप्लीमेंट की सबसे अच्छी बात यह है कि इसको कंज्यूम करना बहुत आसान है और खासकर बच्चे भी इसे बहुत पसंद करते हैं। यह सप्लीमेंट लिटिल गमीज के रूप में आता है जिसको कि आप दिन में कभी भी कहीं पे भी खा सकते हैं और इस सप्लीमेंट के सिर्फ आपको एक गमी का इस्तेमाल करना है जिससे कि आपको पूरे दिन की कैल्शियम, फास्फोरस और विटामिन डी की जो आपकी नीड है वह पूरी हो जाएगी। इस सप्लीमेंट को इस्तेमाल करने से हमारी बोन मिनरल डेंसिटी में इजाफा पाया गया है, जिसकी वजह से फ्यूचर में जाके आर्थराइटिस, ऑस्टियोपोरोसिस और फ्रैक्चर होने के जो खतरे हैं वो बहुत कम हो जाते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है दोस्तों कि यह सप्लीमेंट बहुत ही ज्यादा कॉस्ट इफेक्टिव भी है।
मैं इसके परचेस लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपडेट कर दूंगा, आप एक बार वहां पे जाके इन्हें चेकआउट तो जरूर करें। पांचवी टिप है कि अपने खाने में हरी सब्जियों को ज्यादा खाएं। हरी सब्जियां जैसे कि पालक, ब्रोकली, बीन्स, इनमें vitamin A, vitamin C, vitamin K और फॉलिक एसिड बहुत ज्यादा मात्रा में होता है। यह सारे न्यूट्रिएंट्स हमारी ओवरऑल बॉडी और हड्डियों को मजबूत बनाने में बहुत मदद करते हैं। छठी टिप है कि अपनी डाइट में चने को भी शामिल जरूर करें। आप भीगे चने या फिर भुने चने का सेवन कर सकते हैं। सातवीं टिप है कि रोजाना दोपहर को एक कप दही और सोने से पहले एक गिलास दूध का सेवन जरूर करें। दूध, दही, पनीर के अंदर भी भरपूर मात्रा में कैल्शियम और विटामिन डी पाया जाता है। इनका नियमित रूप से सेवन करने से हमारी हड्डियां मजबूत बनती हैं। आठवीं टिप है कि हफ्ते में तीन बार मशरूम को भी जरूर खाएं। मशरूम में भी vitamin B twelve, vitamin D, vitamin C, calcium और दूसरे पोषक तत्व होते हैं जो कि हमारे शरीर को अंदर से ताकत प्रदान करते हैं। इन टिप्स के अलावा कुछ सावधानियों को भी आपको ध्यान रखना चाहिए, जैसे कि हड्डियों को लंबे समय तक स्वस्थ और मजबूत बनाने के लिए कार्बोनेटेड ड्रिंक्स जैसे सॉफ्ट ड्रिंक आदि का सेवन बहुत कम करें या हो सके तो बिल्कुल छोड़ दें। इन ड्रिंक्स का सेवन करने से हमारी हड्डियों में कैल्शियम में कमी आती है, जिससे कि वह कमजोर बनती हैं। दिन में दो से अधिक कॉफी या फिर चाय का सेवन ना करें। हमारे शरीर में अगर कैफीन ज्यादा मात्रा में पहुंचता है तो इससे हमारी हड्डियों पर असर पड़ता है। एसिडिटी वाली दवाओं का भी इस्तेमाल कम से कम करना चाहिए। इन दवाओं का ज्यादा इस्तेमाल करने से भी हमारे शरीर में कैल्शियम, मैग्नीशियम, जिंक जैसे विटामिन और मिनरल्स एब्जॉर्ब होने में मुश्किलें आती हैं। हड्डियों को स्वस्थ और मजबूत बनाए रखने के लिए ज्यादा तनाव में ना रहें। स्ट्रेस और टेंशन से हमारे शरीर में कॉर्टिसोल हार्मोन बढ़ने लगता है, जिसकी वजह से ब्लड शुगर बढ़ जाता है। ऐसी स्थिति में टॉयलेट के रास्ते कैल्शियम भी शरीर से बाहर निकल जाता है। किसी भी पोजीशन में तीस मिनट से अधिक न बैठें। ज्यादा देर बैठने या फिर लेटने से हमारी हड्डियां कमजोर बनती हैं। इसी के उलट अगर आप अपनी डे टू डे लाइफ में एक्टिव रहेंगे तो इससे आपकी हड्डियां मजबूत बनती हैं। तो दोस्तों, यह है वह कुछ बहुत ही काम के टिप्स और सावधानियां। इस सारी इंफॉर्मेशन को आप अपनी डेली लाइफ में एक बार शामिल करके देखिए। मात्र चौदह दिन में ही आपको अपने शरीर पर इसका बहुत ज्यादा कमाल का असर देखने को मिलेगा। मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो से इस टॉपिक के बारे में आपको कुछ सीखने को मिला होगा। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी है तो कृपया इसे लाइक करिए, साथ ही अपने फ्रेंड सर्कल में जितना हो सके इतना शेयर करिए ताकि और लोगों तक भी महत्वपूर्ण जानकारी पहुंच सके। हम जल्दी ही एक नई इंफॉर्मेटिव वीडियो को लेकर आपको मिलेंगे। तब तक के लिए आप अपनी सेहत का ध्यान रखिए। Take care and good bye.